Hello students, welcome to my class, little learners. आज का हमार टॉपिक है, phonic sound I. लाज्ट टॉपिक में आपने पढ़ा था, phonic sound A and E. आज हम लोग पढ़ेंगे, phonic sound I. Look here, some pictures are present there. फिस, माई, स्कीन, रेंग, सीप, राइज, चेयर, लॉएन, चिक, काइट, गर्ड और पैंसी. क्या करना है हमें? हमें आई साउंड को ध्यान में रखना है. आई साउंड को पढ़ना है, गेट करना है, कैप्चर करना है, ठीक है? पोनिक साउंड आई, पोनिक साउंड आई, फिस, फिस, माईज, माईज, लेके आई बीची में आ रहा है न? पीज, किएग, रीज, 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 Pencil, Pencil, Look here, सारे words के अंदर I लिखा हुआ है, और सारे words के अंदर I का pronunciation भी हो रहा है, सबसे ज़्यादा Mice, Rice and Kite, इन तीनों में सबसे ज़्यादा I sound focus हो रहा है, King, chair, girl, ring, loin, pencil, fish, sheep and chick, जब हम बोलते हैं, sound करते हैं तो इसमें I खलका silent होता है, लेकिन I यहाँ भी है, sound है, टीक है F-Y-S-S, Fish, Fish means Machli, M-I-C, Mice, Mice means Chuha, King, King means Raja, Ring, Ring means Anguthi, Sip, Sip means Jaj, Paniwala, Rice, Chowal, Chair, कुर्सी, loin, लोएन, शेर, चिक, काइट, वतांग, गर्ड, लड़की, पैंसिल, आप सभी जानते हो पैंसिल, देखे, यहाँ हमारा I sound clear है, face, mice, सभी में I sound clearly दिया हुआ है, I, I, mice, rice, and kite, इनके अंदर very clearly आपको I sound पता चल रहे हैं, लेकिन कहां नहीं पता चल रहा है, बहुत silent में आ रहा है, यह हलका आ रहा है, तो fish, shape, chick, king, chair, girl, pencil, loin, and ring में, but all of them में I sound हमारा present है, और sound भी आ रहा है, आज पिसले lesson की तरह, इसमें भी आपको वही करना है, I sound वाले word invent खोजने है, नहीं अभिश्कार नहीं करना है, अगल बगल आपके बहुत सी चीज़ ऐसी होती हैं, जो I sound को relate करती है, उसमें I sound आता है, ऐसे words को आप निकालिए, ढूंडिए, और उनको एक जगा, बुक पर, कॉपी पर अपनी note आउट करिए, ठीक है, इस तरह आप अपना work out करेंगे, work finish करेंगे, and thank you for watching my video,